हाय दोस्तों, नमस्कार। हम के के सिंह बघेल अपने यूट्यूब चैनल kk desi kisan में आप सबका स्वागत करते हैं। You are welcome to my YouTube channel kk desi kisan. Please subscribe my YouTube channel kk desi kisan. Hello दोस्तों, हम कृष्ण कुमार सिंह बघेल अपना पाँच सबके स्वागत करी थे अपने चैनल में। अगर हमारा वीडियो अपना पाँच का अच्छा लागी तो हमारे चैनल kk desi kisan का जरूर सब्सक्राइब करब। एमा हम अच्छी अच्छी जानकारी अपना पाचन का देत रही थे। तो खेती संबंधित जब कुछ जानकारी चाहिए तो अपना पाँच का हमरे वीडियो में मिल जाई। तो अपना पाँच हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करी। हाँ दोस्तों, चलिए आज हम आपको बता रहे हैं पपीता के बारे में कि पपीता खाने से क्या फ़ायदा होता है, पपीते की खेती कैसे की जाती है, पूरी जानकारी हम आपको उपलब्ध कराएंगे। आप हमारे वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा, आपको पूरी जानकारी हम देंगे कि पपीते की खेती कैसे की जाती है, पपीता खाने से क्या क्या फ़ायदा होता है। चलिए शुरू करते हैं। ये देख लीजिए आपके सामने ये पपीता है, देख लीजिए, गौर से देखिए, ये हमारे बाग का तैयार किया हुआ पपीता है। देखिए, गौर से देखिए, ये तीन किलो का पपीता है। ये पपीता जो है हमने अपने बाग में तैयार किया है। गौर से आप लोग देख लीजिए, ये पपीता आपके सामने है। अब हम इसका खाने को बताते हैं कि इसके क्या फायदे होते हैं, इसके बेनिफिट्स बताएंगे, health benefits of papaya. तो पपीता खाने से सबसे बड़ी बात कि आपका डाइजेशन सिस्टम सही रहता है। पपीता पेट के लिए बहुत फायदेमंद होता है। पपीता खाने से आपकी पेट संबंधी सारी बीमारियां गायब हो जाती हैं। अगर आपके पेट में पथरी है तो पपीता खाने से पथरी भी दूर हो जाती है। तो आप पपीते का सेवन करिए, खाली पेट पपीता खाइए तो ज़्यादा अच्छा है। और दूसरी बात हम बता रहे हैं कि पपीता में बत्तीस कैलोरी पाया जाता है, जिससे आपका मोटापा छूमंतर हो जाता है। पपीता खाने से आपका मोटापा गायब हो जाएगा। आप सुबह खाली पेट पपीता खाइए तो पपीता खाने से पेट संबंधी बीमारी गायब होती है, आपका मोटापा गायब होता है। फिर इस पे फाइबर भारी मात्रा में पाया जाता है, जिससे हार्ट के लिए बहुत फायदेमंद है। हार्ट के मरीजों के लिए पपीता खाना बहुत ही अनिवार्य है। पपीता से ढेर सारे फायदा होते हैं, तो हार्ट के जो मरीज हैं उनको भी पपीता खाना चाहिए, उससे उनकी हार्ट संबंधी सारी बीमारियां गायब हो जाएंगी। दूसरी बात, पपीता इम्यूनिटी बढ़ाने में बहुत कारगर होता है। इसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है, जिससे आंख के लिए फायदा करता है। Vitamin A, vitamin B, vitamin C इसमें भरपूर मात्रा में पाई जाती हैं। पपीता का सेवन डायबिटीज के मरीज जो हैं वो भी कर सकते हैं। हाँ, उनके लिए पपीता ज़्यादा पका नहीं होना चाहिए, कुछ कच्चा होना चाहिए। अगर ज़्यादा पपीता होगा तो मीठा होगा तो उस पर थोड़ा नुकसान करेगा। तो डायबिटीज के जो मरीज हैं तो कच्चा पपीता सेवन करिए, कुछ पूरा कच्चा ना हो, पका हुआ हो थोड़ा सा, पर ज़्यादा पका नहीं होना चाहिए, उससे नुकसान होगा। तो डायबिटीज के मरीज भी ले सकते हैं। फिर इसमें पपीता में कैल्शियम भारी मात्रा में पाया जाता है। कैल्शियम से क्या होता है कि आपकी हड्डी, कैल्शियम जो है हड्डी के लिए बहुत फायदा करता है। तो पपीता खाने से कैल्शियम की मात्रा जो होती है उससे आपकी हड्डी मजबूत होगी, आप तंदुरुस्त रहेंगे, हड्डी मजबूत रहेगी तो आपके शरीर मजबूत रहेगा। तो पपीता हड्डी के लिए भी फायदा करता है। और पपीता का पत्ता डेंगू, डेंगू बुखार जो होता है, अगर किसी को डेंगू हो गया है तो पपीता के पत्ते का जूस निकाल के आप मरीज को पिलाइए तो आपका डेंगू ठीक हो जाएगा। प्लेटलेट्स जो होता है डेंगू से प्लेटलेट्स डाउन हो जाता है, तो पपीता से प्लेटलेट्स बढ़ता है तो आपका डेंगू सही हो जाता है। तो पपीता डेंगू के लिए भी अच्छा है। और हाँ, जिन भाई बहनों को चेहरे पे झाइयाँ हो जाती हैं, मुहासे निकल आते हैं, तो कच्चे पपीते का लुगदी यानी पेस्ट बना के चेहरे में लगाएं। फिर उसके बाद घंटे दो घंटे बाद जब सूख जाए तो ठंडे पानी से चेहरा धो लें। कम से कम एक हफ्ता करें, पूरा चेहरा साफ हो जाएगा, स्किन जो है सही हो जाएगी पपीता के कारण से। तो पपीता स्किन के लिए भी फायदा करता है। यानी पपीता हर एक मर्ज में खा फायदा करता है, तो पपीता खाना चाहिए। आप कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है वो सही करता है। यानी कि पपीता के ढेर सारे उपयोग हैं। सारे उपयोग हम आपको अगर बताने लगेंगे तो पूरा पूरा दिन बीत जाएगा, फिर भी पूरी जानकारी आपको हम नहीं दे पाएंगे। तो सबसे निवेदन है कि आप लोग पपीता का सेवन करिए, पपीता से सारी बीमारियां गायब हो जाती हैं। हाँ तो भाई लोग, अपना पाँच सबको पपीता खाई, पपीता से बहुत सारा आराम होता है। अपना पाँच अपने घर में पपीता उगा ले तो पपीता के सेवन खाली पेट जरूर करे चाहिए। पपीता खाप तो सगली बीमारी अपना पाँच के ऑलरेडी दूर हो जाई। तो पपीता के सेवन करी, पपीता से बहुत फायदा होत है। घर गांव में अपने घर कुलिया में कहाँ दो चार बीरबा तैयार कर ले, उसे अपना का बहुत आराम मिली। पपीता खाई, अपना खरीदे न पड़ी। ऐसे कि पपीता खरीदे जाब तो तीस से चालीस रुपया किलो है, तो सबको रोज खरीद के पपीता न खाए पाऊ। तो किसानी तो करती हैं, तो अपने घर के आसपास दो चार पेड़ तैयार कर ले, ओमा से अपना का अच्छा कुछ फायदा होई। तो पपीता जरूर खाई, अपना पास से यह निवेदन है। हाँ दोस्तों, अब हम बता रहे हैं पपीता की खेती के बारे में कि पपीता की खेती कैसे की जाती है। आप पपीता की खेती एक एकड़ में आप अगर दो मीटर, दो बाई दो मीटर में पौधा लगाते हैं, यानी आठ स्क्वायर मीटर में, तो आपके एक एकड़ में 500 पौधे आते हैं। पौधा लगाने के लिए आप मार्च माह में एक फुट का गड्ढा खोद लीजिए। उस गड्ढे में आधी गोबर की खाद, आधी मिट्टी मिला के गड्ढा भर दीजिए। फिर उस पर पानी डाल दीजिए। जब उसकी मिट्टी भुरभुरी हो जाए तो उस पर आप पपीता के एक दो दाना डाल दीजिए। आपके पंद्रह से बीस दिन में पौधा उग के तैयार हो जाएंगे।
तो पपीता की खेती करना भी आसान है। हाँ भाई लोग, अपना पाँच के पपीता जहाँ लगावे का हो तो वहाँ डेढ़ बीता के चैत माही गड्ढा खोद ले, फिर ओमा पानी डाल, गोबर के खाद जो अपने यहाँ होत ही और माटी मिलाए के गड्ढा का भाट दे और फिर ओमा पानी डाल दे। गड्ढा के माटी जब भुरभुरी हो जाए यानी थोड़ी हल्का सूख जाए तो ओमा फिर पपीता के दाना दो तीन ठे डाल दे, तो ओमा से अपना के पंद्रह से बीस दिन में जाम यही। अगर चैत में अपना पपीता बोऊ तो आषाढ़ सावन तक में पपीता फरी आई। अपना का करीब उमा कार्तिक अगहन से खाए का मिले लागी। तो अपना पांच अपने घर में पपीता जरूर लगाई। हाँ दोस्तों, पपीता से आप अगर 500 पौधे तैयार कर लेते हैं तो एक पौधे में एक कुंटल से ऊपर माल निकलता। आप देख लीजिए आपके सामने है, ये पपीता हमारा तीन किलो का है, हमने इसको नाप किया है, ये तीन किलो का पपीता है। तो आपके अगर पचास फल लग गए तो आपका डेढ़ सौ यानी डेढ़ कुंटल होता है। तो आप एक कुंटल का मान के चलिए, अगर एक कुंटल पपीता एक पौधे से तैयार होता है तो आपका करीब अगर पंद्रह से बीस रुपया किलो बिक गया तो एक पौधे से आप दो हजार रुपया प्राप्त कर सकते हैं। तो आप दो हजार गुणे पाँच सौ कर दीजिए तो आपका होता है दस लाख रुपया, यानी आप सालाना पपीता से दस लाख रुपया कमा सकते हैं। हाँ भाई लोग, अगर अपना पाँच पाँच सौ बिरबा पपीता के तैयार कर ले आप तो कम से कम ओमा से दो हजार के अगर एक पौधा के एक बिरबा के पपीता अगर बेचब बाजार में ले जाए के तो दो हजार रुपया मिली। अगर पाँच सौ बिरबा अपना पाँच तैयार करे हैं तो ओमा से अपना पाँच दस लाख रुपया कमा सकी थे। अगर खर्चा थोड़ा बहुत हो जाई तो भी सात आठ लाख रुपया एक साल में तो कमा ही सकी थे। इतना अपना पाँच चना गेहूं में न कमाए पाऊ तो हम तो यह कही थे कि अपना पाँच पपीता के खेती करी, अपने आसपास लगा ले। एक एकड़ में ही पाँच सौ पौधा लागत है, तो अगर एक एकड़ में नहीं लगावेगा तो अपना पाँच के जो घर गांव में जो मेढ़िया बनाए रही थे मेढ़ है वही में पपीता लगाई, मेढ़ में अच्छा पपीता होई, अपना के खेतों न बर्बाद होई, अपना पांच पपीता के खेती कर ले आवे। तो अपना पांच से हम यह कहे चाहिए थे कि पपीता खेती करी, पपीता के पपीता के खेती से अपना लखपति बन सकी थे। तो अगर हमारा वीडियो अपना का थोड़ा बहुत अगर अच्छा लगा हो तो होए तो हमारा वीडियो जरूर देखी, सबका दिखाई, जो आस पड़ोस में होए सबसे बताई कि बढ़िया बढ़िया खेती संबंधित जानकारी देते हैं, तो कम से कम अपना पांच हमरे जानकारी का उपयोग करी। तो अपना पांच से यह निवेदन है कि पपीता के खेती करी, हमहू करे हन या हमारे बगिया के पपीता या देखी हम खुदे लगाए हन, या नहीं कि हम अपना पांच का बताई थे कि बस झूरे झूरे अपना हरियर चश्मा पहिराई थे, पैसा कुछ नहीं आए। पपीता के खेती करी का लागत है, मेड़ मत होगा बोई दई, एक कम से कम मेहनत कर दई। तो एक साल अगर लगा दिया तो अपना के तीन चार साल पपीता या फरी तो खाबो करब भरपेट नहीं सोच ओड़च के ही जितना खाबा खबरी, फिर ओके बाद जब बची तो बेच ले आवे तो पैसों पा जाब। तो हम तो यह कहित लाग है कि अपना पपीता के खेती करी। अगर हमारा वीडियो अपना पाँच का थोड़ा बहुत जो कुछ नीक लागत होई तो हमार चैनल जौन है या kk desi kisan, यही सब्सक्राइब करी, अपने साथियों को बताई, सबका बताई कि भाई चैनल देखा अपना पाँच, यह जरूर कोशिश करी कि हमारा वीडियो सबका दिखाई और सब कुछ अच्छे है अपना पाँच के दया ही। जय राम जी। हाँ दोस्तों, आप लोगों से निवेदन है कि आप लोग पपीते की खेती करिए। पपीते की खेती से आप 10 लाख रुपया सालाना एक एकड़ में कमा सकते हैं। पपीते की खेती करना बहुत ही आसान है। आप जहां भी खेत में मेड़ हो वहां पे आप पपीता लगाइए। पपीते की खेती से आप लाखों रुपया कमा सकते हैं। आप लोगों से यही निवेदन है, अगर हमारा वीडियो आपको थोड़ा बहुत अच्छा लगा हो तो हमारा चैनल kk desikisan आप उसको सब्सक्राइब करिए, दोस्तों में शेयर करिए, हमारा वीडियो लाइक करिए। जय जवान, जय किसान, जय राम जी भाई लोग। अब।